Hello viewers, welcome back Farhat fashion. आज यहाँ पर हम टॉप बनाएंगे। तो टॉप के लिए यहाँ पर short top है, उसके लिए मैंने फैब्रिक लिया है करीबन दो मीटर। इसको आपको ये थ्री लेयर में कटेगा, यानी यानी कि इसका जो बॉटम होगा वो थ्री लेयर में होगा और टॉप होगा हमारा जो वन पार्ट में, ठीक है। तो सबसे पहले हम ऊपर वाले पार्ट की, टॉप वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पर फोर्थ पार्ट में फैब्रिक को रख लिया हुआ है। ऊपर वाला पार्ट हम इलेवन इंच पे मार्क करेंगे यहाँ पर, और इस तरह से आपको इलेवन इंच पे एक मार्क कर लेना है, ठीक है। और इसको स्ट्रेट मार्क ड्रॉ कर लेंगे हम यहाँ पर। अब हमको यहीं से इसकी कटिंग कर लेना है और सबसे पहले उसके बाद हमें लेना है शोल्डर। शोल्डर्स हम लेंगे सेवन इंच पे, सेवन इंच पे एक मार्क कर लेंगे। फिर उसके बाद हमारा आर्म होल्स आएगा, तो आर्म होल्स के लिए हमने यहाँ पर सेवन इंच पे मार्क किया और इस वाले मार्क को भी इस तरह से हम लोग ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। जैसे मैं कर रही हूँ सेम आपको इस तरह से कर लेना है। और यहाँ पर आपको आर्म होल्स की गोलाई देने के लिए, राउंड देने के लिए इस तरह का आप स्केल यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं तो बहुत इजी रहेगा आप लोगों के लिए। और यहाँ पर हम लोग बैक वाले पार्ट पे एक, एक इंच के एक्स्ट्रा मार्क कर लेंगे। और यहाँ पर हम अपना चेस्ट लेंगे। चेस्ट मैंने नाइन इंच पे एक मार्क किया हुआ है। थर्टी सिक्स का मैंने वन पार्ट नाइन इंच पे लगाया है। तो इस तरह से हमारा ड्रॉ हुआ है। और यहाँ पर हम लोग ने कर ली है इसकी कटिंग। तो जैसे मैंने कटिंग करी है सेम आपको इस तरह से कटिंग कर लेने के बाद इन पार्टों को हम लोग अलग कर लेंगे। फ्रंट पार्ट अलग कर लेंगे और बैक पार्ट हम लोग यहाँ पर अलग कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग फ्रंट पार्ट की नेक की कटिंग करेंगे और आर्म होल्स की कटिंग करेंगे। तो जो मैंने यहाँ पर आपको डबल मार्क आप देख रहे हैं उस वाले पार्ट को हम यहाँ पर अंदर की साइड से ला के कटिंग कर देंगे। अब हम नेक की कटिंग करेंगे। नेक के लिए मैंने जो आपकी ब्रॉडनेस होगी वो यहाँ पर आपको फोर इंच रखनी है और इसकी जो डीपनेस होगी वो यहाँ पर फाइव इंच रखनी है, ठीक है। इस तरह से आपको एक बॉक्स बनाना होगा, जैसे मैं बना रही हूँ सेम आपको इस तरह से बॉक्स बनाने के बाद अपना नेक को बनाने के लिए जैसे आपने आर्म होल्स के राउंड दिया था वैसे ही आप इसका नेक भी दे सकते हैं और नहीं तो आप ऐसे ही हल्का सा ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हमने फ्रंट नेक में कटिंग कर मार्किंग कर ली हुई है और यहाँ से इसको भी हम कट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से इसको कटिंग कर लेंगे। पहले ये वाला पार्ट कट करेंगे, अंदर वाला पार्ट, और फिर उसके बाद आपको सिर्फ अंदर से इसके पार्ट में कैंची को डालना है और बस इसको अलग कर देना है, ठीक है। अब हम लोग अपने बैक वाले नेक की भी कटिंग करेंगे। बैक वाला नेक हमें कितना लेना है, डीप ब्रॉडनेस हमें सेम लेनी है फोर इंच पे, ठीक है। और डीपनेस हमें यहाँ पर थ्री इंच पे लेनी है और इसको ऐसे राउंड कर देंगे, ठीक है। ये वाला राउंड हो जाने के बाद आपको नेक की कटिंग हो जाएगी। ये हमारे दोनों पार्ट हो गए हैं कटिंग। मैं आपको ओपन करके दिखा दी थी, कुछ इसका लुक इस तरह से आएगा, ठीक है।
अब यहाँ पर हम लोग इस जो बॉटम है उसको कटिंग करने के लिए जो भी हमारा फैब्रिक बचा हुआ है उसी में से हम अपनी फ्लेयर बनाएँगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको इस तरह से पहले टू पार्ट में फैब्रिक को रखना है और इसमें थ्री लेयर बनाने के लिए हमें इसे कटिंग करना है। तो कटिंग करने के लिए सबसे पहले हम जो लेयर लेंगे इस तरह से आपको फैब्रिक को जितना भी आपका फैब्रिक बचेगा उसको पहले टू पार्ट में करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद यहीं से हम एक पार्ट और कर लेंगे, ठीक है। पहले ये वाला पार्ट हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे टू टू पार्ट, ठीक है। फिर उसके बाद आपको ये वाला भी पार्ट इसको भी टू पार्ट में कट करना है। ऐसे ही दूसरा वाला पार्ट भी आपको सेम कटिंग करना है। जैसे मैंने एक पार्ट कट किया है वैसे सारे पार्ट कट हो जाने के बाद हम अपनी जैसे frill बनाते हैं उस तरह से उस इसको ज्वाइन करेंगे। मैं आपको आगे बता दूंगी। और इस तरह से इसको कटिंग करने के बाद आपकी इसकी विड्थ हमने एक लेयर के लिए है नाइन नाइन इंच और इसकी लेंथ ली है मैंने वो फोर्टी ट्वेंटी वन इंच। अब हमारे यहाँ पर ये फ्रंट पार्ट इसका हम लोग नेक रेडी करेंगे। तो नेक रेडी करने के लिए यहाँ पर मैंने वन इंच की स्ट्रिप को कटिंग किया हुआ है। तो यहाँ पर दो स्ट्रिप मैंने कटिंग करी है, दोनों साइड से रख देंगे। जो हमारा आप आ, सामने की ओर स्ट्रेट cutting है, ठीक है, उसमें यहाँ पर बनाना है। तो इस तरह से जैसे मैं ज्वाइन करी हूँ सेम आपको इसी तरह से अपनी दोनों पार्ट में स्ट्रिप को ज्वाइन करना होगा। ये वाला पार्ट जब आपका जॉइंट हो जाएगा तो उसके बाद आपको ये वाला कैसे रखना है आप देखिए अच्छे से। यहाँ पर मैंने ली है कुछ इस तरह से गोटा पत्ती लेस। तो यहाँ पर इसको यहाँ पर हम लगाएंगे सामने के फ्रंट वाले पार्ट में। पहले इसको हाफ इंच फोल्ड करेंगे, फिर ऊपर की साइड को फोल्ड कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम रख लेंगे अपनी गोटा पत्ती लेस को अंदर की साइड को, ठीक है। आपको सिर्फ जो आपका ट्रायंगल वाला पार्ट होता है उसको ही बाहर निकालना होता है, बाकी वाला पार्ट आपको अंदर की साइड को रखना होगा, ठीक है। ये वाला पार्ट हमने इस इसको रख लिया हुआ है और इसके ऊपर कर लेते हैं stitching. यहाँ पर देखिए हमने इस तरह से दोनों पार्ट को रेडी कर लिया हुआ है। अब हम इसको आपस में ज्वाइन कर देंगे, दोनों इस वाले पार्ट को इसके ऊपर रखना है, ठीक है। और यहाँ पर हम ऊपर वाला जो नेक होगा हमारा राउंड, वहाँ पर मैंने और एक पट्टी कटिंग करी हुई है और एक पट्टी को लगाएंगे। तो क्या करना है आपको, और एक पट्टी को लगाने के लिए इस तरह से डबल पार्ट में करना है और उल्टा कर लेना अपने फैब्रिक को और इस तरह से पहले इसको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है।
यहाँ पर ये जॉइंट हो जाने के बाद हम इसको ऊपर की साइड को उलाएँगे और यहाँ पर वैसे ही हमें जैसे मैंने पहले गोटा पत्ती वाली लेस को लगाया था, उसी तरह से अपनी लेस को यहाँ पर फिर से लगाना है, अंदर की साइड को रखना है और ऊपर से इसको जॉइन कर देना है। फ्रंट वाला पार्ट रेडी हो गया है, उसको रेडी करने के बाद हम इसमें अपना बैक वाला पार्ट को ज्वाइन करेंगे। तो यहाँ पर अपने आपस में इसको ज्वाइन करें, फिर सबसे पहले हम यहाँ पर शोल्डर से ज्वाइन करेंगे, फिर इसकी फिटिंग वाला पार्ट को ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको रेडी कर लिया हुआ है। अब हम इसको इसकी लेयर बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने रियल थ्री लेयर को रेडी कर रखा है, जैसे मैंने रखा है इसी तरह से आपको रखने, cutting करने के बाद अपनी थ्री लेयर रेडी कर लेनी है। फिर उसको यहाँ पर से आपको लेना है, इसमें गैदरिंग डालनी है, ठीक है। जैसे मैं पकड़ रही हूँ सेम आपको इसी तरह से डालना है, ठीक। और तीनों लेयर को आपस में ज्वाइन कर लेना है। अब यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कैसे डालना है। नीचे एक पार्ट को रखना है जो आपका कम वाला पार्ट होगा, ऊपर वाले पार्ट को आपको ज़्यादा वाला रखना होगा। फिर इस तरह से हल्का हल्का सा आपको कपड़े को उठाना है ऊपर की साइड को और हल्के कम से कम दो इंच की दूरी पे एक प्लेट को डालना है, ठीक है। इसी तरह से हम अपनी तीनों लेयर को ज्वाइन कर लेंगे आपस में। जैसे मैं आपको एक बना के दिखा रही हूँ, इसी तरह से आपको बाकी वाले पार्ट में भी ज्वाइन करना होगा। यहाँ पर देखिए मैंने तीनों लेयर को आपस में ज्वाइन कर लिया हुआ है। अब हम कर लेते हैं इसको सीधा और अपने टॉप वाले पार्ट में इसको ज्वाइन करेंगे, ठीक है। ये इसका बहुत ही प्यारा सा लुक आया है और टॉप तो बन के बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो आप लोग जल्दी से इसमें मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। यहाँ पर इसको जैसे मैंने पहले ज्वाइन किया था वैसे ज्वाइन कर लिया। अब हम अपनी स्लीव्स को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने स्लीव्स का कपड़े को फोल्ड फोर पार्ट में रख लिया, यानी कि चार भाग में रख लिया हुआ है। और इसकी लेंथ मैंने ली है पंद्रह इंच और यहाँ पर इसकी विड्थ यानी कि ली है टेन इंच। तो इस तरह से आपको हाफ इंच पे एक मार्क करना है और यहाँ पर आपको यहाँ पर एक स्ट्रेट मार्क मार्क हम लोग यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। और ये वाला जो मार्क किया है मैं आपको बताऊँगी उसका क्या मतलब है। यहाँ से आपको थ्री इंच पे मार्क करना है, एक मार्क और आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। यहाँ से आपको करीबन थ्री इंच पे एक मार्क और करना है। ये वाला मार्क जैसे हम लोग सिंपल cutting करते हैं वैसे हमारी स्लीव्स की मार्किंग हो गई है। अब यहाँ पर हम लोग इसको कर लेते हैं cutting और बाकी फैब्रिक सारा ऐसे ही छोड़ देते हैं और फिर बताते हैं आपको ये स्लीव्स बनाना कैसे है। यहाँ पर आ जाएंगी कुछ प्लेट्स हमारी गैदरिंग सी, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग नीचे वाले पार्ट के लिए करीबन मैंने ए वन इंच पे एक स्टेप को cutting करा हुआ है और ठीक है, ये यहाँ पर इस तरह से जॉइंट हो जाएगी। तो चलिए मशीन पर आपको बताते हैं इसको बनाना कैसे है।
यहाँ पर हमने इस तरह से अपनी स्लीव्स को लिया हुआ है और इस वाले पार्ट में हम लोग क्या करेंगे, अच्छे आपको अपनी जो सिलाई होगी मशीन में आपको करीबन बड़ी रख देना है, ठीक है। रफ स्टिच यहाँ पर करेंगे। इस तरह से आपको अपने मशीन को चलाना है, सिंगल कपड़े पे आपको चलाना है, ठीक है। और ये वाला पार्ट जब आपका हो जाएगा, इसी तरह से आपने जो ऊपर वाले पार्ट पे थ्री इंच पे मार्क किया था वो टोटल सिक्स इंच हो गया होगा, उस पर भी यहाँ पर हम लोग चला लेंगे। फिर उसके बाद आपको ये वाला धागा पकड़ना होगा, ठीक है। एक धागा इसमें से पकड़ेंगे हम लोग और हल्का हल्का सा इसको अंदर की साइड को खींचते चले जाएंगे और धागे को अपनी साइड को लेंगे, कपड़े को अंदर की साइड को कर देंगे। इसी तरह से हम दूसरी साइड से भी करेंगे, क्योंकि अगर हम एक साइड से करेंगे तो धागा टूट जाएगा हमारा। तो यहाँ पर हमने ये हमारी प्लेट्स पड़ गई हुई हैं और ये हमने अपनी स्ट्रिप ले ली है। इसको कैसे ज्वाइन करना है तो मैं अभी बताती हूँ आपको। इस तरह से इसको फैब्रिक को उल्टा करना है, ठीक है। और जैसे मैं फैब्रिक को रख रही हूँ, आपका इसी तरह का अगर फैब्रिक हो तो ऐसे ही रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर इसको ज्वाइन कर लेंगे। हमारा ये वाला जॉइंट हो जाएगा तो आपको इस तरह से फोल्ड करना है और ऊपर की साइड को यहाँ पर लेके आना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने इस तरह से फिर से मैंने अपनी लेस को ले लिया हुआ है और यहाँ पर स्लीव्स में भी हम लगाएंगे। जैसे मैंने नीचे की साइड को जहाँ पर मैंने गैदरिंग बनाई थी उसी तरह से आपको ऊपर वाली साइड में भी बना लेना है, ठीक है। और इस तरह से जब आपका ये वाला पार्ट रेडी हो जाएगा तो अपने इसको इस तरह से आपको stitching कर लेना है, आपस में दोनों पार्ट को ज्वाइन कर देना है। यहाँ पर हमारी स्लीव्स हो गई है रेडी। अब हम अपने टॉप में इसको ज्वाइन कर लेते हैं। यहाँ पर अपना आर्म आर्म होल्स वाला पार्ट लेना है और इसको ओपन करना है, अपनी स्लीव्स को सीधा रखना है, ठीक है। और स्लीव्स को सीधा रख के इसके अंदर में आपको डालना है और यहाँ पर कर देना है stitching. ये हो गया है हमारा टॉप रेडी। और आप लोग Like करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, Like करके जाइएगा। Thank you for watching my video.